Hello everyone and welcome to Wings ek Udaan. VLW exam result finally declare किया जा चुका है और स्कोर शीट्स की आ गई है। बहुत से लोग इसका इंतज़ार कर रहे थे तो आज फाइनली डिक्लेयर कर दिया। रिकॉर्ड 14 डेज़ के अंदर फाइनल प्रोसेस हो चुका है from exam conducting to to the result declaration. इसी के बीच में ऑब्जेक्शन भी फाइल हुए, उसकी आंसर रिवाइज आंसर की भी आ चुकी है और जो भी हमने आपको शो किए थे क्वेश्चन जो हमारे हिसाब से गलत थे उस कहीं ना कहीं उसी के आसपास ही क्वेश्चंस को रिवाइज़ किया गया है। और जितने स्टूडेंट्स ने भी काफ़ी कंट्रीब्यूशन की थी, तो जिन लोगों ने भी उस रिवीजन की में जो भी कंट्रीब्यूशन की उन सबका बहुत बहुत thank you. आप लोगों ने पॉइंट आउट किया जो भी मिस्टेक्स वो रिवाइज़ हो चुकी हैं सारी की सारी और अकॉर्डिंगली रिजल्ट भी डिक्लेयर किया जा चुका है। आगे रिजल्ट देखने से पहले जिन लोगों का अभी भी कम मार्क्स आए हैं, जिनको लग रहा है कि वो कट ऑफ में फॉल नहीं करेंगे, उनको मैं बता दूँ कि an exam can not decide your worth, this is not the end of the world. अगर इस जंग में आपकी जीत हुई तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं हुई आगे और भी बड़ी सारी जंगें हैं, बड़ी सारी अपॉर्चुनिटी हैं, उसकी तरफ देखें। और अब मेहनत कभी ज़ाया नहीं होती, ये एक यूनिवर्सल फैक्ट है। अगर आपने इसके लिए बहुत जी जान से मेहनत की थी, ऐसा हो सकता है बहुत से ऐसे लोग जिनको मैं भी जानता हूँ जो बहुत मेहनती रहे हैं, पर लास्ट दिन एग्ज़ाम के दिन किसी रीज़न की वजह से परफॉर्म नहीं कर पाए या क्वेश्चंस गलत मार्क करके आगे, जो भी सिली मिस्टेक हुई। तो पहले मैं उन लोगों को एड्रेस करूँगा जिन लोगों के मार्क्स कम बन रहे हैं, जिनको ये लग रहा है कि उनका नहीं होगा। तो मैं आपको बता दूँ कि this is not the end of the world. जिनका हुआ, हो सकता है कुछ ऐसे लोगों का भी हो गया हो जिन लोगों ने उतनी मेहनत नहीं की जितनी आपने की है। हालांकि जो, जो लोग भी इस प्रोसेस में होते हैं सब मेहनत तो करते हैं, लेकिन कई बार आपको लगता है ऐसा कि यार फलाने का हो गया मेरा नहीं हुआ, मैंने भी तो बराबर मेहनत की थी। तो ये रीजंस हर, ये चीज़ें हर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का पार्ट है। इनको पॉजिटिवली लेना है, नेगेटिवली नहीं लेना है और आगे बढ़ते रहना है अपनी मेहनत के साथ, अपनी मेहनत पे भरोसा रखना है। So all the best to all, all of those who could not make it and बहुत बहुत मुबारक हो उन लोगों का जो, जो, जो जिनका सिलेक्शन हो गया है। मैं तो ये कहूँगा कि आप आगे बढ़ते रहें बेटर करियर ऑप्शंस की तरफ, एक क्वालिफाई या दूसरा भी करें, दूसरा क्वालिफाई और तीसरा भी करें। तो मैं अब यहाँ बता दूँ आपको जो हाईएस्ट मार्क्स स्कोर किया है वो 101 किया है अनायत हुसैन वानी ने, और 101 पे तीन टॉप थ्री रैंक्स हैं और 0.5 और 0.25 से भी आप देखेंगे कम हो रहे हैं मार्क्स। चलते चलते ये पहुँचते हैं ऑलमोस्ट, अगर हम बात करें एक रफ कट ऑफ की, हालांकि हॉरिजॉन्टल इसमें रिजर्वेशन भी होती है और शायद एक्स सर्विस मैन में भी इसका कुछ होता है जहाँ तक मुझे याद है। तो अगर हम 700 का रफ एस्टिमेट मान के चलें तो कहीं ना कहीं कट ऑफ जो है वो 88 के आसपास दिख रहा है, 90 से नीचे दिख रहा है, इसी के आसपास जाएगा। और जब हमने कट ऑफ बताया था तो वो भी 91 प्लस माइनस थ्री बताया था कि इसके आसपास कट ऑफ जा सकता है। जो मार्जिन ऑफ एरर हमने कहीं ना कहीं छः का रखा था तो उस हिसाब से तो 87 भी जा सकता था, 89, 88 भी जा सकता था और उसी के आसपास कट ऑफ गया भी है। और कहीं ना कहीं मुझे एक्सपेक्टेशन थी कि हाई भी जा सकता था क्योंकि कई कई सारे लोगों को क्वेश्चन पेपर बड़ा आसान लगा था। हाउएवर जो भी रीज़न रहा हो तो आपका इसके आसपास आप कट ऑफ मान के चल सकते हैं। और जितना भी आप आगे नाम देखते जाएंगे फिर कैटेगरी के हिसाब से इसमें मेंशन नहीं है, अदरवाइज हम कट ऑफ प्रॉपरली बता पाते। तो cut off category cut off हम जल्दी लाएंगे और जल्दी पता भी चलेगा जेकेएसबी की तरफ से भी। तो सभी लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। बड़े सारे हमारे स्टूडेंट्स का हुआ, बड़े सारे स्टूडेंट्स का हमारे स्टूडेंट्स का ही नहीं भी हुआ।
मेहनत बराबर होने के बावजूद भी हमें ऐसे लोग भी इसमें दिख रहे हैं जो हम, जो बहुत मेहनत कर करके गए थे, उनका नाम नहीं आया, और ऐसे लोग भी दिख रहे हैं जिनका नाम आ चुका है। तो दोनों ही अपनी जगह पे, हर किसी की अपनी स्ट्रगल है, अपनी लाइफ है, अपनी जर्नी है। आपकी जर्नी अलग अलग है। जिनकी सिलेक्शन हो गई उनकी जर्नी शायद यहाँ ख़त्म हो जाए या शायद वो आगे परसू करें, लेकिन जिन लोगों का अभी भी मार्क्स कम लग रहा है, आप ये मान के चलें कि आपकी जर्नी जारी है। तो all those of my students और जो भी जो भी स्टूडेंट्स रहें, चाहे हमारे स्टूडेंट हो या ना हो, जिन लोगों को मार्क्स कम लग रहे हैं, हमेशा याद करें कि जर्नी अलग अलग होती है। अक्सर लोग कहते हैं कि ओबामा की जर्नी एज अ प्रेसिडेंट ख़त्म हो गई फिफ्टी सिक्सटी ईयर्स में, और ट्रंप की जर्नी सत्तर साल में शुरू हुई एज अ प्रेसिडेंट। ऐसे बहुत सी मिसालें आपको पता हैं। हम सभी को अलग अलग वक्त पे, सही वक्त पे सही चीज़ मिलती है और आपका भी वो वक्त आएगा। तो सभी को ऑल the best, जिनका हुआ उनको भी और जिनका गॉड फॉरबिड कम मार्क्स आ रहे हैं उनको भी। लाइफ आपको कुछ अच्छा ही दिखाएगी। बस अपनी मेहनत पे भरोसा रखो, अपने पेरेंट्स की दुआओं पे भरोसा रखो और सबसे बड़ी चीज़ ऊपर वाले पे भरोसा रखो। ऑल द बेस्ट एवरीवन. जल्दी ही डिटेल एनालिसिस लाएंगे कट ऑफ का भी, और जो क्वेश्चन रिवाइज हुए उन पर भी एक वीडियो बनेगा। Thank you so much.